गुट मॉर्निंग एवरीवान इंटर अउडिट नेवेंबर 22 बैच की फर्स्ट क्लास में आप सब का मोस्ट वेलकम हाजी आज से हमारा लाइव बैच स्टार्ट हो रहा है और लाइव बैच के टाइमिंग हमारे 10.30 to 1 o'clock रहने वाले है अच्छा काफी स्टूडेंट्स के मैसेज़ीज आ रहे हैं कॉल आ रही है सपोर्ट टीम के पास कि सर लाइव क्लास को कैसे जॉइन करना है मतलब उसमें चैटिंग किस तरह से करनी है जब आपने लाइव क्लास को जॉइन किया है तो राइट हैंड साइड पर एक option आ रही होगी चैट रूम लिखा हुआ आ रहा होगा और जब आप उस चैट रूम पर क्लिक करेंगे तो वहाँ पर एक batch आ रहा है नमंबर 22 इंटर ओडिट बैच आप उस batch को सेलेक्ट करेंगे और वहाँ पर एक box एपिर्ड होगा उस box के अंदर आप अपना कोई भी doubt टाइप कर सकते हैं वो मेरे पास आ जाएगा मेरे पास screen लगी हुई है आपके doubt उस screen पर आ रही है तो जो भी आपके doubt होंगे in a relation to topics जो हम क्लास में discuss कर रहे होंगे वो मैं simultaneously आपके साथ discuss कर लूँगा तो chat room को join कर लीजिएगा और उसके बाद भी कोई problem आ रही हो तो technical team से contact number आपके पास है जहां पर आपको google drive का link भेजा गया था serial की भेजी गई थी उसमें technical team के number दिये गए है उन number पर call करके आपकी जो भी problem आ रही हो उसको resolve कर आ लीजिए अच्छा तो आप बच्चों ने chatting स्टार्ट कर दी है message आए है अभी 3-4 बच्चों के आए अर्चना, आयूष, देवी गूड मॉर्निंग एवरीवन चलो आज फस्ट क्लास है तो टेक्निकल धीरे-धीरे resolve हो जाएंगे हेमा गूड मॉर्निंग बेटा चलिए स्टार्ट करें अभी तो 4-5 बच्चे के ही message आए अरे आने लग गया अब गोपेश मित्तल हेलो बेटा चलो स्टार्ट करते हैं और I hope so की विदिन एक-दो क्लास के अंदर ये जो चैटिंग का सिस्टम है, लाइव क्लासिस का सिस्टम है, सब लोगों को समझ में आही जाएगा प्रिया टंडन गुड मॉर्निंग बेटा अब बच्चे धीरे-धीरे करके जोईन कर रहे हैं चलिए फिर स्टार्ट करें सेशन को अच्छा पहले तो जल्दी से ये बताओ गुरुप वन के पेपर दे कर आए हो या बोथ गुरुप की तियारी कर रहे हो जी, प्रिया, गोपे, शेमा, अर्चना, आयूष, देवी हनजी बेटा गुरुप वन के पेपर दे कर आए हो, खाली गुरुप टू की तयारी कर रहे हो या बोथ गुरुप की प्रेपरेशन कर रहे हो आज अभी मैं पांच-दस मिनट तो आपके साथ ऐसी ही डिसकशन करने वाला हूँ बोथ गुरुप की वेरी गुड आयूष का कहना है सर, गुरुप वन कंप्लीट वेरी गुड गुरुप टू पर आ गए हो, ठीक है अच्छा, चलिए गुरुप टू की बात करते हैं गुरुप टू में आपके चार पेपर आते हैं एक एडवांस अकाउंट का दूसरा इंटर में और्डिट एंड एशोरेंस का एफम इको का एंड एईएस एसम का गुरुप वन दे दिया वेरी गुड चलो जिनोंने गुरुप वन दे दिया उनके लिए तो गुरुप टू बहुत असान रहने वाला है चार पेपर हैं सिरफ उनी की तयारी करनी है लेकिन जो बोथ गुरुप के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए थोड़ा सा चैलेंजिंग होगा गुरुप टू की क्लासिस भी कवर अप करनी है and at the same time गुरुप वन को रिवाइज भी करना है तो अपनी क्लासिस को as per schedule अटेंड करते रहिएगा जो टेस्ट आएं उनको टाइम पर दीजिएगा और साथ में एक चीज और ध्यान रखिएगा जो बोथ गुरुप के स्टूडेंट हैं कि अपने गुरुप वन के जो पेपर से हैं उनकी टाइमली रिवीजन जरूर करते रहिएगा चलो start करते हैं मैं पहले आपके साथ इंटर आउडिट के पेपर की कुछ बेसिक डिसकशन करने वाला हूँ and thereafter आज हम कुछ introductory topics को पढ़ेंगे हमारा पेपर नमबर 6 Auditing and Assurance नमबर 1 क्या syllabus है उसकी बात करेंगे हम books आपको क्या-क्या available होंगी उसकी discussion है हमारी आपको classes कैसे available होंगी क्या classes का schedule रहने वाला है classes किस mode पर run होंगी वो सब बातें हम discuss करेंगे इसके अलावा आपके mind में कोई और चीज हो जो आप जानना चाहा रहे हों वो आप मुझे message कर दीचेगा सबसे पहले तो हम syllabus की बात करते हैं आपके syllabus में in total 13 chapters हैं जिनको हम divide कर सकते हैं तीन parts के अंदर अभी आपको कोई noting नहीं करनी अभी कोई भी noting नहीं करनी जब main topic को start करेंगे तब आपको note करना है नंबर एक पर बात आजाएगी auditing से related concepts की जिसके अंदर हम study करने वाले हैं audit क्या होती है audit plan, audit program, audit evidence, audit documentation audit strategy, audit execution, audit report इस तरह से auditing concept हम पढ़ेंगे इन auditing concepts को पढ़ते वक्त हम कुछ standards पढ़ेंगे अचा मुझे एक चीज का जवाब दो जब आप accounts cover up करते हैं account study करते हैं तो accounting aspects को कुछ standards regulate करते हैं आप बता पाएंगे उन standards को क्या नाम दिया जाता है या वो standards कितनी तरह के हैं जब accounting की बात आ जाती है कोन से standards हैं या उनको क्या नाम दिया जाता है any idea जवाब आ रहा है जी sir उनको नाम दिया जाता है accounting standard का उनको नाम दिया जाता है ind as का अच्छा बिलकुल सही जवाब दिया आपने लेकिन अब यदि मैं इसी चीज को change करूँ जब आप audit पढ़ रहे हैं तो क्या audit के भी अपने कुछ standard होंगे definitely हाँ तो उन standards को क्या नाम दिया जाएगा उन standards को नाम दिया जाता है standards on auditing तो आपके syllabus का एक पार्ट significant important पार्ट है standards on auditing नमबर दो पर आपने group 1 में law भी पढ़ा होगा बिलकुल पढ़ा है और law के अंदर आपने company law पढ़ा है आपने Indian contract act पढ़ा है negotiable instrument पढ़ा है उसके अलावा दो चैप्टर interpretation of statutes and general clauses act भी पढ़ा company act का last chapter आपका इंटर law के अंदर audit and auditors का होता था जो regulate करता था audit से related provision तो इन 13 chapters में हम कुछ legal aspects को भी cover up करने वाले हैं जिसके अंदर companies act 2013 का chapter number 10 हम cover up करेंगे फिर बात आएगी कुछ miscellaneous topics के जिसके अंदर हम बात करेंगे कैसे financial statements की जो various items होती है like assets है liabilities है income है expense है उनकी जो specific items होती है property, plant, equipment, intangible assets trade receivable, trade payable, inventory उन एक एक आइटम को during the course of audit किस तरह से examine किया जाता है फिर एक particular sector की audit आएगी bank audit और इसके अलावा बहुत सारी अलग अलग different entities की audit को भी हमें cover up करना होगा जिसके अंदर hotel, cinema, club, ngos, government institutions, municipalities, LLPs, cooperative societies, partnership firm, soul proprietorship, charitable institution, educational institutions, multiplex, cinema, बहुत सारी organizations हैं sector wise जिनकी audit हमें cover up करने पड़ेगी तो हमारे syllabus को हम primarily इन तीन categories के अंदर divide कर रहे हैं और ये तीनों categories के जितने भी topics हैं institute ने इनको 13 chapters के अंदर cover up किया है मैं आपको एक बार chapters दिखाओं ये रहे हैं जो आपका chapter number one है उसका नाम होगा nature objective and scope of audit chapter number two का नाम होगा audit strategy planning and programming chapter three का नेम है audit documentation and audit evidence chapter four risk assessment and internal control chapter five fraud and auditor's responsibilities chapter six audit in automated environment chapter seven audit sampling chapter eight analytical procedure chapter nine audit of items of financial statement chapter ten audit of an auditor eleven audit report twelve bank audit and chapter thirteen audit of different entities ये total 13 chapters हैं जो आपके syllabus का part है जिनको हम 54 lectures के अंदर cover up करने वाले हैं ये एक complete schedule है chapter wise और lecture wise कि हम कौन से lecture में कौन से topic को cover up करेंगे और इसी schedule में हमने mention किया है कौन सी हमारी classes live होंगी कौन सी classes recordings available होंगी और जो recordings हैं वो आपको किस date तक available हो जाएंगे जो हमारे syllabus का सबसे important area है वो है auditing concepts और उन auditing concepts के अंदर भी जो first four chapters है वो the most important chapter है तो उनको हम live classes के अंदर cover up करने वाले हैं पहले चार chapter जहां पर हमारे 22 lectures जाएंगे thereafter ये चार chapter बहुत ही छोटे छोटे chapter है fraud का chapter, automated environment, audit sampling, analytical procedure इनकी recordings आपको आपकी google drive पर 30th of November तक available हो जाएगे chapter 9 again a very important chapter जिसके अंदर accounting, audit, law सबका एक mixture है ये chapter तो इस chapter को भी मैं live लूँगा chapter number 10 audit and auditor ये आपका वो chapter है जो intermediate के law के paper के अंदर आपका last chapter होता था section 139 से लेकर section 148 जिसके अंदर आप 139 से 148 along with companies audit and auditor rules 2014 को cover up करते थे but audit के paper में हम इससे और आगे बढ़ेंगे एक auditing standard भी पढ़ेंगे और एक order है जिसका नाम है companies auditor report order 2020 उसको भी हमें cover up करना है तो ये आपको again studio recordings होंगी आपके पास 10th of December तक available हो जाएंगे ये आगे का chapter audit report bank audit and audit of different entities ये इनकी tentative date आपके पास है कि 31st of December तक जो recordings आपको available करानी है वो आपकी google drive पर आ जाएंगे जो live classes है वो हमारी 22 ये प्लस 6 तो 28 sessions हमारे live होने वाले हैं और 26 आपके recorded sessions है तो किस तरह से आपको recorded sessions को भी cover up करना है जैसे जैसे हम आगे भढ़ेंगे मैं आपको guide करता चलूँगा आपको अपने आप start नहीं करना अभी कोई भी lecture recorded का तो सबसे पहले तो आपको mind में ये बिठाना है आपका syllabus क्या है आपके syllabus में in total 13 chapters है और 13 chapters तीन categories में आते हैं एक auditing concepts की category है second law की category है third miscellaneous की category है ये तो बात की हमने syllabus की अब हम बात करते हैं नंबर दो पर books की क्या intermediate के group 1 में आपने institute के study material को use किया है ICAI के study material को बताईए yes या no में तो जवाब दो बिटा ICAI का material जवाब आ रहा है जी नहीं जी हां ओके yes और no दोनों जवाब आ रहे हैं ICAI आपको दो बुक अवेलेबल कराता है एक जो institute का main study material है दो जो institute की MCQ की booklet है study material प्लस MCQ booklet हम आपको दो बुक अवेलेबल कराएंगे एक बुक जो हमारी main comprehensive book होगी that will not be in the form of class notes class notes तो मैं आपको class में noting कराऊंगा आपकी written practice कराऊंगा कोई class notes की बुक आपको as such अवेलेबल नहीं होगी वो notes आपको बनाने है हम आपको जो बुक अवेलेबल कराएंगे वो एक comprehensive book होगी number 2 पर आपको एक question bank अवेलेबल कराया जाएगा जिसके अंदर तीन पार्ट होंगे पहले पार्ट में हम आपको descriptive questions देंगे दूसरे पार्ट के अंदर chapter wise mcq होंगे और तीसरे पार्ट में integrated case studies होंगे हमारी बुक किस तरीके से design है वो मैं आपको दिखा देता हूँ जैसे ये comprehensive बुक का chapter number one है इसके अंदर जो institute का study material है उसी की sequence में topic को arrange किया गया है कोशिश की गई है institute के study material की language को ही as such use किया जाए to the extent possible और जितना उसको simple and understandable form में convert किया जा सकता है वो इसके अंदर किया गया है तो जो topics की sequence है institute के study material वाली है topics को उसके content को point wise form में हमने cover up किया है और जैसे ही कोई topic खतम होगा तो उसके बाद उसके उपर जो important question है चाहे वो institute के study material के है mock test paper के है revision test paper के है या past exam के हैं उनको cover up किया गया है हर एक topic खतम होने के बाद end book आपकी बिलकुल updated है November 22 के exam तक आज 18th of November है और आपका November 22 में inter audit का paper 13 या 14th of November को हुआ है तीन या चार दिन पहले उस paper को भी इस book के अंदर cover up किया गया है जहां जहां पर जो जो questions आए हैं जैसे इस chapter की ही बात करें chapter number one की तो इस chapter के end में आपको एक examination weightage मिलेगी ये रहे में 18 से लेकर November 22 के exam तक क्या क्या questions पूछे गए हैं किस-किस topic पर कितने marks के जैसे chapter one की बात करें November 22 में two marks का एक objective question और four marks का एक subjective question और subjective question किस topic पर आया है change in terms of audit engagement के उपर आया है जितने objective question है वो along with answer लगे हुए है जितने भी descriptive questions होंगे उनका detailed content आपके पास available होता है और उसके बाद उसके question होते हैं ये November 22 का question है तो आपको institute के study material से या RTPs से MTPs से या past exam से कहीं से भी अलग-अलग जहंगा से material इकठा करने की जुरूरत नहीं पड़ेगी questions की वो सारे के सारे question arranged है topic wise हर एक topic खतम होता है तो उसके question है अब बहुत सारे बच्चों का फिर ये चीज़ आ जाती है कि सरी जो question है हम इन question answer को revise करना चाहते है खाली exam time में तो क्या उसके लिए आपको ये एक book मिलेगी जो हमारा question bank है इस question bank के तीन हिस्से है पहला हिस्सा है descriptive questions का descriptive questions के अंदर descriptive questions में वो ही जो हमारी main book की question sequence है वो ही sequence आपको मिलेगी और उसके अंदर detailed answer और जो answers हैं वो point wise हैं for easy learning आप answers को अराम से याद कर सकते हैं points दिये हुए हैं कितने marks के question के लिए आपको कितना answer लिखना है वो सब आपको ये book help करने वाली है इस book में भी वो ही sequence यूज़ की गई है जो आपकी main book के अंदर sequence यूज़ होगी और beginning में आपको एक table मिलेगी एक chart मिलेगा जिससे आप analyze कर सकते हैं कि May 18 से लेकर आज तक कितने marks के question पूछे गए हैं जैसे November 22 के exam में इस chapter से 6 number का question आया था तो ये question bank आपको help करेगा question answers की practice करने में एक तो हो गए ये descriptive question नमबर 2 पर बात आजाएगी आपके exam में 30 marks के multiple choice question आते हैं 30 marks के तो multiple choice question इसी question bank के दूसरे part में लगा हुआ मिलेगा और इन multiple choice question में भी आपको institute के material को RTPs को MTPs को अलग से refer करने की जुरुत नहीं पड़ेगी institute के material में chapter wise question अरेंज नहीं है हमने क्या किया है material से RTPs से MTPs से chapter wise question उठाई जैसे chapter 1 chapter 1 के question पहले सारे study material के question आ गए question 1, 2, 3 up to question number 10 study material के question है thereafter फिर आपको MTPs के question मिल जाएंगे जहां पर भी MTP में question आया, RTP में question आया यह सारे के सारे questions आपको chapter wise मिलेंगे chapter 1 complete होगा फिर chapter 2 आएगा thereafter chapter 3, 4, 5, so on तो इसी book से आप chapter wise भी multiple choice questions की practice कर पाऊगे यह बात हो गई अब आपको पता है आपके exam में integrated case studies भी आती है 30 marks के MCQs में 16 से लेकर 20 marks की case studies भी पूछी जाती है तो यह case study around 27 case studies हैं जो इसी question bank के अंदर आपको लगी होई मिलेंगे और यह case study भी सारी जो institute के MTP, RTPs के अंदर हैं वो है सब और इसमें जो एक सबसे main बात है institute के mock test paper, RTP या past exam जिस year में हुआ उस समय पर जो concept applicable था आपको answer सिरफ वो ही मिलते हैं institute के material में बट हमने यहाँ पर इनको आज के provisions की according fully update किया है जैसे एक order होता था Companies Auditor Report Order 2016 वो change हो गया, अब नया order आ गया Companies Auditor Report Order 2020 बट क्या 2019 के mock test paper में या revision test paper में institute ने change किया होगा, कारो 2020 की according नहीं किया तो आपको वो पुराना material refer करने की requirement नहीं आएगी आप इस material पर rely कर सकते हैं, हमने इसको पूरी तरह से update करने की कोशिश की है और reference के लिए कि यह question कहां से उठाया गया है, वो लिखा भी है कि यह question MTP का है या RTP का है, तो accordingly आप cross check करना चाहें, कहीं पर कोई doubt आए तो आप cross check भी, cross examine भी कर सके, for your reference attempt भी दिया गया है तो इस तरह से हमारे पास से आपको जो books available होंगी, यह दो books available होंगी एक comprehensive book और दूसरी आपको question bank मिलेगा, जिसके अंदर तीन पार्ट होंगे descriptive question, multiple choice question and integrated case studies का अब आगे बात करते हैं, sir यह जो class का material है, यह मिलेगा कब? यही तो सबसे बड़ा question है अब बेटा देखो, 13th of November को या 14th November को आपका exam हुआ था inter audit का, आज है 18th of November हमने अपनी तरफ से at the earliest November 22 के paper को भी incorporate किया है और book को printing के लिए भेजा है, अभी book की proof reading चल रही है कि कहीं पर कोई grammatical mistake या spelling mistake ना हूँ, alignment proper है या नहीं जैसे ही उसकी proof reading होगी, books printing में चली जाएंगे और printing में भी लगभग 3-4 दिन तो लगेंगे और उसके बाद एक दिन dispatch का लगेगा तो मान कर चलिए, book आपके पास 25th या 26th of November तक dispatch हो पाएंगे मैं मान कर चलता हूँ, आप comfortable होंगे इससे क्योंकि आपको updated books as such मिल रही है हम जल्दी book दे देते, book देने को तो मैं आपको October में ही print करा देता हूँ लेगिन October के अंदर book print होती तो उसके अंदर mock test paper, RTP या फिर जो November 22 का exam है वो incorporate नहीं हो पाते, तो आपको एक comprehensive material available हो इसलिए book में थोड़ा सा delay है और delay इसी कारण से है कि 13 November को तो paper हुआ है उसके बाद 10-12 जिन तो लगेंगे ही printing में, proof reading में, dispatch में लेकिन तब तब के लिए मैं आपको chapter 1 के notes अवे लेबल करवा दूँगा आपकी Google Drive पर ही ताकि आपकी classes as such चलती रहे Is it okay? हंजी, गोपेश, आयूश, प्रिया, हेमा बताओ बेटा, is it okay? जी, सर, जवाब आगया, जी, सर, जल्दी से जल्दी available करा देना, हाँ, बिल्कुल बेटा, जल्दी से जल्दी available कराईगे अब इसके बाद, फिर बात आती है, थर्ड नंबर पर Classes की, Schedule की, और Classes के Mode की ये मैंने आपके साथ पहले ही डिसकस कर लिया इन टोटल, 54 Classes है, जिसमें हम 13 chapters को cover करने वाले हैं, एक chapter के ऊपर कितने number of lectures होंगे, वो सब इस schedule में दिया गया है कौन से lectures live class में cover होंगे, कौन से classes आपको recordings मिलेंगी, live classes का timing क्या है, live class कब तक चलेंगी, recording कब तक available होगी तो वो सब इस schedule में हैं, तो मुझे लगता है कि ये जो basic चीजे हैं, जिनके बारे में एक student की curiosity होती है माइन में पहले से चीजे चल रही होती है, topic को शुरू करने से पहले कि सर बैच कब खतम होगा शुरू बाद में होता है, पर सबसे पहले चिंता ये होती है, खतम कब होगा और वो चिंता अपनी जंगा पर जायज है, क्योंकि आप लोगों को planning करनी होती है, revisions की, दूसरे subjects की, और भी बहुत सारी चीजे होती है तो उसी चीज को ध्यान में रखते हुए, ये schedule बनाया है, कि आपको classes कब कब कैसे कैसे available होगी है syllabus की बात हो गई, books की बात हो गई, classes के schedule की बात हो गई, और मेरे को आपके साथ क्या-क्या discuss करना है में तो यही चीजे थी, इसके बाद कुछ students के mind में एक और चीज चल रही है May 23 and November 23 attempt इस time पर students यह सोच रहे हैं कि sir हमारा May 23 में attempt है but at the same time कुछ students हैं जो November 23 को भी शायद से plan करके चल रहे होंगे जिन students का May 23 में attempt है, उनके लिए ये batch पूरी तरह से relevant है इसके अलावा उनको कुछ भी और नहीं करना हाँ, जहां तक बात है November 23 की कुछ चीजे सुनने में आ रही हैं कि institute new scheme को at the earliest implement करने की तयारी में है और November 23 में शायद से new syllabus effective हो सकता है शायद से और यदि ऐसा होता है तो क्या option मिलेगी पुराने students को कि वो पुराने syllabus की according exam दे या compulsorally उनको new syllabus में convert करना पड़ेगा ऐसी अभी कोई भी clarity नहीं है बट जो information बाहर निकल करके आ रही है उसके हिसाब से ये बाते हैं कि student को new syllabus की according ही exam देने पड़ेगे तो जो student November 23 के लिए भी plan कर रही है मैं उनको एक चीज assure कर सकता हूं कि जो syllabus inter audit का होगा उसके अंदर जो भी changes institute करेगा जहाँ जहाँ पर वो change आएगा उन changes की transition classes हम आपको आपकी google drive के उपर as such available कराईगे तो इसमें यदि आप अभी अपनी preparation को start करना चाहते हैं कर सकते हैं जो भी changes institute syllabus के अंदर लेकर के आएगा उन topics का material हम आपको इसी google drive के link पर जैसे ही वो चीजे announce होंगी formally announce होंगी तो वो आपको available करवा दी जाएगे तो ये थी हमारी कुछ basic बातें syllabus को लेकर, books को लेकर, schedule को लेकर and may 23, november 23 के attempt के confusion को लेकर तो अब क्या हम आगे बढ़ सकते हैं यदि आप इजाज़त दें तो जी आपका message नहीं आया बड़ी देर से मेरे पास कोई गोपेश, आयू, श्प्रिया, हेमा जो बच्चे ज्वाइंड है वो तो आज message करो बाकी बच्चों का कुछ technical चल रहा है अभी हो जाएगा वो भी result, जी, continue करें, मैं आपके message का wait कर रहा हूँ, जब आपका message आएगा तो हम आगे बढ़ेंगे अब, जी sir, जी sir, ठीक है, चलिए फिर, ओके go ahead का message आगया, चलते हैं फिर आगे, आज हमारा introductory lecture है, जिसके अंदर हम audit से related कुछ topics को discuss कर रहे हैं, as such, कोई chapter की discussion नहीं है, जो chapters के अंदर concepts use होने वाले हैं, हम उनको discuss करने जा रहे हैं, general discussion है सारी, किसी तरह की कोई book की requirement नहीं है, आपको सिरफ इन concepts को समझना है, सबसे पहले हम बात करते हैं, auditing होती क्या है, meaning of term auditing, यहाँ से आपको noting करनी है, class notes, आपको class के अंदर ही prepare करने हैं, यह noting आपको help करेगी, written practice में आपके exam written है, descriptive papers आते हैं, तो आप यह noting करेंगे, तो आपकी written practice होती चली जाएगे, auditing का मतलब क्या है, कैसे हम इस word को define कर सकते हैं, auditing may be defined as systematic and independent examination Kiska of data records statements operations and performance of an entity for a stated purpose तो auditing को जब हम defined कर रहे हैं तो वहाँ पर जो words हमारे पास आ रहे हैं नमबर एक, auditing एक systematic examination है auditing एक independent examination है किसका data records statements operations performance of an entity for a stated purpose तो नव अब इनी words को हमें discuss करना है systematic word किस चीज को represent करता है systematic जब हम एक चीज को proper तरीके से plan करके step-by-step activity में perform करते हैं तो क्या audit भी एक systematic activity है या एक hefizet manner के अंदर conduct की जाएगी no, audit is a systematic activity जहाँ पर एक stage आएगी audit engagement then audit planning, then audit execution, then audit reporting तो systematic word represent करता है किस चीज को proper planning को so, पहली requirement आ गई कि जो audit है वो एक properly planned activity होनी चाहिए दूसरा word हमने use किया independent independent क्या होता है जो किसी पे depend ना करें वो independent है जैसे आप किसी पे depend नहीं करते है आप अपने आप ही अपने सारे काम कर सकते है but काफी चीजों के लिए आप dependent है parents के उपर कुछ चीजों के लिए शायद अपने friends के उपर कुछ चीजों के लिए society के उपर लेकिन जब audit की बात होती है audit is only an activity तो auditor को जो ये examination करनी है वो independently करनी है independently से मतलब जो उसकी knowledge है जो law की requirement है जो regulatory requirements है उनको ध्यान में रखकर उसको इन data का records का statements का examination करना है बिना management के बिना governing body के बिना shareholders के दबाव में influence में आए so independent से हमारा क्या basic meaning आजाता है without being influenced by others without being influenced by others बिना किसी के influence में आए exam में आपको ये word नहीं लिखने कि without being influenced या proper planning exam में यदि audit पूछा जाता है तो आपको systematic and independent examination of data, record, statement, operation, performance of an entity for a stated purpose लिखना है लेकिन जो ये word use किये गए है इन words का meaning तो आपको पता ही होना चाहिए examination से हमारा क्या मतलब है किसी चीज को examine करना और वो चीज matter यहां पर क्या है data हो सकता है, record हो सकता है, business operations हो सकते है audit होती कैसे है फिर audit की examination उसके लिए दो main activity आती है एक होता है vouching word और एक होता है verification word voucher आप सबने सुना होगा voucher क्या होता है basically एक transaction का supporting document, supporting evidence in the form of an invoice, in the form of a cash receipt, in the form of a cash memo तो जो एक transaction का supporting document है उस voucher को check करना that is termed as vouching verification क्या है जो assets, liabilities, आप balance sheet के अंदर दिखा रहे हैं उनकी existence को, उनकी occurrence को, उनकी valuation को उनकी presentation को, उनके disclosure को check करना that is termed as the verification chapter 9 जो है हमारा वो पूरा vouching and verification के ऊपर based है so audit word क्या है एक systematic and independent examination किसका पहला वर्ड यूज किया गया data और वो data may be financial data और non-financial data financial data financial data जैसे assets, liabilities, income, expense, debtor, inventory non-financial data, labor hours inventory की quantity इनकी इनकी भी checking हो सकती है जो एक entity ने बना रखे है उनका examination statements जैसे financial statements हो गई एक word है books of account और एक word है statement जो आपकी primary accounts है जिसमें आप subsidiary books, ledger की बात करते है वो record है लेकिन उनसे जो आपने financial statements बनाई balance sheet, P&L account, cash flow statement these are termed as the financial statement so there always exists a difference in between the word record and the statement record एक basic record है जिसके basis पर आगे जाकर के statements बनाई जाती है so आपको इन difference को हमेशा याद रखना है कि record क्या है and statements क्या है और record की भी audit होगी and statements की भी audit होगी operations business के operation that may be production sales, marketing collection business की किसे भी production activity का audit कराया जा सकता है उसको operational audit बोला जाता है performance financial performance की audit हो सकती है managerial persons की performance audit हो सकती है जिसको management audit का नाम दे दिया जाएगा तो एक person को जो target दिया गया था उसने अपने target को achieve किया या नहीं किया उसकी evaluation that is termed as the management audit तो ये क्या है basically evaluation of performance of a person तो audit ऐसा नहीं है कि वो सिरफ और सिरफ accounting की ही होगी वो non accounting matters की भी audit हो सकती है अब बात आगी of an entity क्या entities से यहां पर मतलब हमारा सिरफ profit making activity है no all entities चाहे वो profit making है या वो non profit making है वो corporate entities है या फिर वो non corporate entities है किसी भी तरह की entities है सारी entities को हम cover up करके चलेंगे किसी भी entity की audit हो सकती है अब बात आजाती है purpose की किस purpose के लिए audit को कराया जाएगा data कोई भी data या financial statement आप examine करा रहे हैं किस लिए उस data की उस record की उस statement की fairness को जानने के लिए उसकी reliability को ensure करने के लिए तो उसके उपर एक opinion express करता है auditor तो purpose क्या है to express an opinion क्या ये financial statement true and fair view express कर रही है financial results का, financial position का या नहीं तो ये एक definition है जो otherwise बहुत असानी से दो मिनट के अंदर खतम की जा सकती थी कि मैं बोल देता audit is a systematic and independent examination of data, record, statements, operation, performance of an entity for a stated purpose लेकिन जो keywords use किये गए हैं उन keywords को आपको ध्यान में रखना है एक-एक keyword का meaning आपको पता होना चाहिए यदि इसी तरह से आप एक-एक word को study करके चलेंगे तो ये subject technical तो है ये हमारे course का या हमारे profession का core area है जब भी आप किसी से बात करेंगे कि chartered accountant क्या काम करता है सीधा सा जवाब आएगा audit करता है chartered accountancy के profession को audit का profession ही सबसे main माना जाता है तो वो audit, tax audit होती है, financial statement audit होती है, operational audit है तो जब आपने आगे जाकर इस profession के अंदर जाना है तो आपको इस subject को पढ़ते वक्त mind में एक चीज़ जरूर रखनी है कि ये एक subject नहीं है, rather ये subject के साथ-साथ आपका profession भी है इस के साथ किसी भी तरह की cheating मत करियेगा objective यही है कहने का मेरा, ये आपका profession बनना है और जब मैं बात करता हूँ, cheating की subject के साथ cheating मत करियेगा तो वो यही है कि जैसे आप दूसरे subject के उपर due time देते हैं इस subject को भी due time दीजिएगा subject technical है हाँ, यदि आप इसको graduation level पर, become level पर पढ़े वहाँ पर ये technical नहीं है, वहाँ पर ये बड़ी आसानी से ratification के साथ हो जाता है लेकिन जब हम इसको CA course के अंदर पढ़ते हैं ये profession है subject के साथ साथ और आपको पूरी life इस profession को exercise करना है तो अभी इसके साथ कोई cheating मत करियेगा cheating से मतलब है, किसी short tricks पे आपको नहीं जाना due time इस subject को दीजिएगा, चीजों को समझने के लिए so, एक-एक word जो आ रहे हैं मेरा objective इन दो introductory lectures को लेने का यही है कि जो keywords हैं, मैं एक बार आपके mind में इनको डाल दूँ इनका concept आपको clear हो जाए ताकि जब आप chapter 1 से अपनी classes को start करें main topic के उपर आएं तो आपको वहाँ पर कोई अजीब feeling ना आए कि यह क्या होता है तो यदि basic चीज़े आपको पता होंगी तो ऐसी कोई feeling आपको आगे जाकर के नहीं आने परी so, इस चीज का ध्यान रखिएगा और बार बार इस चीज़ को mind में लेकर आईएगा जहाँ पर भी आपको लगे अरे यह तो बड़ा technical हो रहा है technical language है याद नहीं हो रही समझ नहीं आ रही तो एक चीज़ सोच लीजिएगा बस यह profession है इसी को जाकर आगे exercise करना है और इसी से पैसे कमाने है तो जब पैसे कमाने वाली बात आ जाएगी न तो वो technicalities भी आप समझना शुरू कर दोगे skip नहीं करोगे तो कहीं पर भी कोई चीज़े technical आईए ignore नहीं करना और technical तरीके से ही इस subject को पढ़ना है और यह मानते हुए यह profession है मैं इसी तरह से पढ़ाऊंगा क्यों कि आगे जाकर आपको कहीं पर कोई problem ना आए आप आज की डेट में short trick से काम करें तो आगे की problem लेंगे मैं नहीं चाहता आगे problem लें हाँ अभी इन 50-52 lecture के अंदर यदि आपने proper time दिया proper तरीके से चीजों को समझा then फिर वो problem नहीं है रादर एक opportunity होगी आपके लिए कि आपने subject को भी अच्छे से समझ लिया concept को भी अच्छे से समझ लिया technical aspect को भी अच्छे से समझ लिया जो ना केवल आपको inter audit के अंदर paper में अच्छे number दिलाएगा final में आपको proper तरीके से help करेगा जब आप final में जाएंगे तो definitely new syllabus आ चुका होगा और new syllabus के अंदर पूरी तरह से case study based paper होंगे जहाँ पर ये short tricks, short abbreviation cramming वो चीजे काम नहीं आएंगी वहाँ पर काम आएंगी concept की clarity और understanding और CA खली intermediate नहीं होती CA का मतलब intermediate final plus all trainings है जिसके बाद आप जाकर ICAI के member बनते हैं तो यदि आप ICAI की membership की तरफ एक step लेकर चल रहे हैं ICAI की membership अपने आप में आपके लिए एक ये कह सकते हैं खवाब है, dream है और आगे जाकर जो आपकी पूरी life का part बनना है, तो आज इसके साथ किसी भी तरह की short tricks cheating मत करिएगा इस subject के साथ चल, बाकी आप समझदार है मैं आपको सिर्फ guide कर सकता हूँ लेकिन decisions आपने लेने हैं क्या आपको 100 में से 40 number चाहिए, 50 number चाहिए 80 number चाहिए या आपको number जो आएं ठीक है concept की clarity चाहिए concept की understanding चाहिए जो ना केवल आपको final में help करेगी और आपकी पूरी life में help करेगी decision आपको लेना है cramming पर जाना है या concept की clarity पर जाना है short tricks पर जाना है या comprehensive study करनी है क्योंकि आज की date में most of the times मेरे पास जो students के या फिर other teachers के साथ जो discussions होती है न वहाँ पर student का नजरिया शायद से बदल गया है और वो नजरिया ये बदला है कि बस सर में तो pass होना है लेकिन जब वही चीज़ आ जाती है ना pass होने वाली तो उसमें एक चीज मैं आपको और बता देता हूँ जब आप pass होने के बाद मैं ऐसा नहीं कह रहाए आप pass नहीं हो सकते definitely आप pass होंगे pass होने के बाद आगे industry में जाते है ना तो industry में जो एक view बनता है CS के बारे में वो ये view है इनको आता तो है लेकिन apply नहीं करना आता चीजों को इन्होंने knowledge भर रखी है mind में लेकिन उस knowledge की application करनी नहीं आती तो वो application तो बेटा तभी आएगी जब चीजों को technical तरीकों से आप study करेंगे तो आज अपना दिमाग properly apply करें studies के उपर so that future में ये जो चीजें हैं ये आपके सामने कोई question mark ना लगाए चलिए आगे बढ़ते हैं audit के meaning के बाद number 2 topic हमारा framework of auditing auditing का framework ये क्या होता है आप जब किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो उसके पीछे कोई ना कोई चीज कोई ना कोई rule, regulation, law काम कर रहा होता है जैसे आप accounts पढ़ते हैं accounting standard tax पढ़ते हैं income tax act आप law पढ़ते हैं company law FEMA, foreign contribution regulation act Indian contract act, negotiable instrument act बहुत सारे law हैं जो पीछे काम कर रहे होते हैं यदि मैं आज आपको कहता हूँ कि आपको 10% का tax देना है 20% का tax देना है, 30% का tax देना है और आप मुझे पूछे कहां लिखा है I will say income tax act में लिखा है GST law में लिखा है जिस tax की मैं बात कर रहा हूँ मैं उसका reference आपको दे दूँगा आपको का जाए, accounts में इस तरीके से काम करना है आपको property, plant, equipment को ऐसे recognize करना है ऐसे उसकी measurement करनी है ऐसे उसका valuation करना है intangible assets की valuation, recognition, measurement ऐसे करनी है तो यदि पूछा जाए, कहां लिखा है तो कह भी आ जाएगा AS10 में देख लो, AS26 में देख लो तो पीछे references होते हैं चीजों के तो उसी तरह से जब audit की आप से बात की जाए कि आप audit में ऐसे कर रहे हो आप sampling कर रहे हो आप analytical procedure कर रहे हो आप ये कर रहे हो, आप वो कर रहे हो तो पूछा रहे है, कहां लिखा है ऐसा क्यू कर रहे हो तो इसका क्या जवाब है इसका जवाब है law में लिखा है आप inter law में पढ़कर भी आए हो audit and auditor का chapter Companies at 2013 के chapter number 10 में section 139 से लेकर 148 के अंदर provision है इसके अलाबा auditing करनी कैसे है standards on auditing के अंदर लिखा है उसके बाद day to day के अंदर जब आप चीजों की verification करते हैं उसमें किसी particular transaction को examine करने के लिए किस तरीके से काम करना है उसके उपर institute guidance note देता है regulatory authorities like RBI हो गया IRDA हो गया TRY हो गया यह अपने sector के लिए regulations issue करते रहते हैं so in this manner जब आप इन चीजों को पढ़ते हैं तो auditing का framework क्या कहां से मिलता है उसकी बात करते हैं हमारा entire auditing का जो framework है वो तीन main जंगा से हमें मिलता है वो कौन-कौन सी है number 1 legal provisions number 2 B point standards on auditing and C point pronouncements तो जब हम legal provisions की बात करते हैं तो legal provisions हमें कहां कहां पर मिल जाते हैं मैं कुछ वो legal provisions के बारे में बात करता हूं जो आपने पढ़ रखे होंगे सुन रखे होंगे थोड़े बहुत number 1 Companies Act 2013 number 2 Income Tax Act 1961 number 3 C GST Act 2017 Bank audit की बात आ जाएगी तो Banking Regulation Act 1949 यदि किसी cooperative society की audit की बात आ रही होगी cooperative society की भी बात करेंगे LLP की भी करेंगे Banks की भी करेंगे Bank audit, cooperative society audit, LLP audit ये सब हमारे slaves का पार्ट है फिर बात आ जाती है Standards on Auditing की Standards on Auditing कौन issue करेगा दो level पर Standards on Auditing issue होते है जैसे आप accounting standards के बारे में पढ़ते है Accounting standards are being issued by Accounting Standard Board of Institute of Chartered Accountants of India उसी तरह से Auditing and Assurance Standard Board of ICAI ये भी क्या issue करता है Standards on Auditing International Standards होते हैं उनको कौन issue करेगा International Auditing and Assurance Standard Board of IFAC IFAC क्या है International Federation of Accountants आज का डे 18th of November और आज 18th November 22 को एक बहुत बड़ा इवेंट भी ICAI और्गिनाईज करने जा रहा है World Congress of Accountants तो जो All Over the World Accounting Bodies है उनका एक प्रोग्राम आज शुरू होगा Bombay के अंदर मुंबई में जो ICAI ने और्गिनाईज किया है तो ICAI IFAC का एक Member Body है International Federation of Accountants का आज इंस्टिट की वेबसाइट पर यदि जाओगे तो आपको World Program की डिटेल मिलेंगी देखें यदि मेरे इस iPad पर ICAI की वेबसाइट रन हो रही होगी तो दिखाता हूँ आपको यह रहा 21st World Congress of Accountants और इसमें ICAI ने इस Advertisement में Logo लगाया है किसका IFAC का International Federation of Accountants का तो IFAC basically एक International Organization है and all over the world जितनी accounting bodies है most of the accounting bodies are the member of IFAC तो International Level के उपर जो Standards Issue किये जाते है उनको नाम दिया जाता है International Standards on Auditing का जैसे Accounts में IFRS होते है International Financial Reporting Standards तो उसी तरह से Auditing के Standards होते है International Standards on Auditing और National Indian Level के उपर जो Standards apply हो रहे हैं They are Standards on Auditing being issued by Auditing and Assurance Standard Board of ICAI तो ये हैं क्या मैं एक बार आपको इनके नाम भी लिखवा देता हूं क्योंकि अभी याद रहेंगे बाद में हो सबता है भूल जाओ और उसी आपको अपका वर आपको अपकों आपकों आपकों ये तरह सब्सक्राइब आपकों है International Federation of Accountants and IAASP International Auditing and Assurance Standard Board तो यह हो गया हमारा दूसरा आस्पेक्ट जहां से हमें Auditing के Related Provisions मिलते हैं फिर बात आ जाती है Third Word की that is Pronouncements Pronouncements basically है क्या जो अपने आप में एक Authoritative Role Play करता है that is जो formal announcement है that needs to be complied by various entities वो pronouncements कोन issue कर सकता है एक तो इस profession को इंडिया में in general regulate किया जा रहा है by the ICAI तो प्रोनाउस्मेंट्स कोन issue कर सकता है issued by ICAI या फिर इनको कोन issue करता है issued by regulatory authorities जब हम ICAI के reference में बात करते है तो ये क्या है basically these are guidance notes various statements जो ICAI issue कर देता है regulatory authorities भी कुछ pronouncements issue करती है उनको कौन कौन सी regulatory authorities है bank के reference में RBI insurance companies के reference में IRDAI Insurance Regulatory Development Authority of India listed companies के case में SEBI Securities and Exchange Board of India तो auditing के इस entire profession को कौन regulate कर रहा है ये सारे aspects हैं जो इसकी regulation से related है कुछ जगा पर हमें law के provisions देखने को मिलेंगे कुछ places पर हमें standards की बाती मिलेंगी कुछ जगा पर हमें formal announcements मिलेंगी जिनका हमें ध्यान रखना है इसके reference में अब आपको एक बार वापिस institute की website पर लेकर चल रहा हूँ ये हमारे institute की website है जिसके उपर आपको एक link मिलेगा resources का resources के link में आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारे चीजे देखने को मिलेंगी एक word है accounting standard जो सबसे पहला word है फिर ICAI के valuation standard accounting standard for local bodies standards on internal audit list of exposure draft guidance notes engagement and quality control standards इस पर click करिएगा engagement and quality control standards के उपर तो नहाँ पर आपको बहुत सारे standards देखने को मिलेंगे standards on quality control standards on auditing standard on review engagement standard on assurance engagement standard on related services ये institute ने ICAI ने issue कर रखी हैं ये सारे सब pronouncements के अंदर cover होते हैं और क्योंकि institute ने issue की है तो क्या institute के जो members है institute के जो members हैं जब वो audit कर रहे हैं या assurance का function कर रहे हैं या review का function perform कर रहे हैं जो भी activity कर रहे हैं तो यदि उस activity के relation में ICAI ने कोई standard issue कर रखा है तो क्या उसका compliance करना जरूरी हो जाता है yes, because it is formally announced by the ICAI और आप यदि ICAI के member हैं तो आप से expect किया जाता है आप इन चीजों से abide हैं आप इन चीजों को follow करेंगे while performing the audit तो ये कुछ चीजे हैं जो time to time हम लोग देखेंगे अभी introductory lecture में मैं आपको इधर से उधर, उधर से इधर घुमाता रहूंगा objective यही है आपको वो सारी चीजे दिखाना जहां से हम इस audit को पढ़ने जा रहे हैं चलिए आगे बढ़ते हैं ये तो हो गया हमारा framework अब इसके बाद एक word आता है types of audit का audit होती कितनी तरह की है audit primarily दो तरह की होती है एक तो होती है statutory audit जब मैंने word use कर दिया statutory तो इसका मतलब है मैं बात कर रहा हूँ उस audit की which is being required under the provisions of law statutory और दूसरा मैंने word use किया voluntary audit voluntary audit वो है जो आपने अपनी मर्जी से अपनी willingness से बिना किसी statutory requirement के करवाई है अब आपके माइन में question आएगा सर एक person क्यों voluntary audit को अपनी मर्जी से क्यों खर्चे को करेगा audit के अपने कुछ फाइदे होते है कुछ importance होती है कुछ benefits होते है जो derived होते है आप audit से accounts के अंदर जो miss statements है उनको हो सकता है identify कर ले हो सकता है audit के दोरान आपको पता चले कि जो policies use की गई थी accounts को बनाते वक्त financial statements को बनाते वक्त that were not appropriate that were not relevant तो कुछ persons जिनके उपर statutory requirement नहीं भी है audit कराने की but still they get their accounts audited तो वो person जो audit करा रहे होते हैं उसको क्या नाम दिया जाता है उसको नाम दिया जाता है voluntary audit का तो अब मैं आपके साथ जो next topic discuss कर रहा हूँ that is types of audit अच्छा एक चीज का ध्यान रखिएगा अभी मैं जो आपको ये topic करवा रहा हूँ सारे मैंने पहले भी बोला ये कोई particular topic किसी chapter का नहीं है मैं in general आपके साथ कुछ चीजे discuss कर रहा हूँ auditing concept से related आज के lecture में भी और जो next lecture होगा हमारा उसके अंदर भी point number 3 types of audit audit कितनी तरह की है हम इसको दो categories में बाढ़ सकते हैं two types number one statutory audit and number two voluntary audit statutory audit से हमारा क्या मतलब है audit that is required by law voluntary audit audit not required by any law जब हम बात करते हैं statutory audit के तो क्या इसके कुछ examples हम discuss कर सकते हैं जी हाँ audit अंडर Companies Act 2030 जिन स्टूदेंट्स ने इंटर लॉक के अंदर chapter number 10 पढ़ लिया section 139 से 148 वो तो इसका answer बड़े अराम से दे सकते हैं Company Act के अंदर section 143 के अंदर auditor को कहा गया है auditor आपको audit करनी है किसकी books of account की and financial statements की और इस audit को क्या नाम दिया जाता है इस audit को नाम दिया जाता है financial audit इसी तरह से company act के अंदर एक और audit की requirement है और वो audit कोन सी है cost accounting records की audit audit of cost accounting records और उसको क्या नाम दिया जाता है cost audit का तो क्या ये दोनों audit under the requirement of law हो रही है तो क्या ये दोनों ही statutory audit है definitely हाँ ये दोनों ही audit कोन सी है ये दोनों audit statutory audit है फिर बात आती है क्या sir आप कोई और example भी दे सकते हैं मैं भी दे सकता हूँ आप भी तो दे सकते हैं बताएंगे जरा मैं चेक करूं वापिस की message आभी रहे हैं या नहीं आ रहे हैं हंजी बेटा कोई message भेजो गोपेश, आयूश, अगर्वाल, प्रिया, हेमा I think there is some challenge चलो, कोई ने एक काम और करिएगा कि काफी students वैसे भी most of the students तो live classes की जंगा Google Drive backup पर है तो यदि चाहे Google Drive पर है या live at home batch में है या center पर class कर रहे हैं तो यदि कोई भी doubt class के अंदर during the class discuss नहीं भी हो पाता तो आप after the class भी मेरे से doubt ले सकते हूं और जो आपको Google Drive link की mail मिली होगी उस mail के उपर आपको phone number भी मिला होगा जिस पर आप doubt ले सकते हैं email id भी उसमें mention है जिस पर आप doubt ले सकते हैं और technical support के लिए कि यदि live classes को join करने में कोई challenge आ रहा है even जिन students ने Google Drive की option भी ली है Google Drive की option भी ली है वो भी live classes को join कर सकते हैं कोई extra efforts उसके अंदर नहीं है कोई extra fees नहीं है सिरफ एक streamer उसमें अंदर होता है शायद वो आप technical team से coordinate करके live batch को भी join कर सकते हैं जब वो live class चल रही होती है तो live class is basically एक facility है जो आप live class के अंदर अपने discussions अपने कोई doubt है उसको raise करने के लिए use कर सकते हैं लेकिन यदि किसी भी region से आप live class नहीं attend कर पाते हैं आपका regular college है या फिर आपकी कोई और class clash कर रही है और whatsoever the reason his family के भी बहुत सारे challenges होते हैं तो यदि आप class को बात में google drive पर देख रही है then also यदि कोई भी doubt है तो उसके लिए mobile number as well as email id की detail आपको google drive पर मिलेगी और live class join करने के लिए या फिर chatting करने के लिए कोई support चाहिए कोई technical issue आ रहा होगा तो वो भी google drive के अंदर technical team के google drive link की जो mail है उसके अंदर technical team के number है उनसे आप coordinate कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं फिर हम नमबर दो दूसरी हमारी audit आ जाती है under the fiscal laws या revenue laws fiscal law और revenue laws और इसके सबसे best example क्या है audit अंदर section 44 A.B. of income tax act 1961 earlier CGST act के अंदर भी एक audit होती थी section 35 में जिसको finance act ने remove कर दिया था तो आज GST audit नहीं होती है तो आज हमारे पास fiscal laws में जो example available है revenue law के अंदर जो example है that is audit under section 44 A.B. of income tax act 1961 का नम्बर तीन audit under other laws जैसे bank audit under the provisions of banking regulation act 1949 audit of LLP under the provisions of LLP act 2008 audit of cooperative societies under the provisions of cooperative societies act 1912 तो जहां पर भी किसी audit की requirement under the provisions of any law है under the provisions of any law तो हम उस audit को क्या नाम देंगे हम उसको नाम दे देंगे statutory audit का बट यदि audit एक परसन ने not under the requirement of any law रादर अपनी willingness के उपर कर आई है देन उसको voluntary audit का नाम दिया जाएगा और इसका basic concept क्या है audit वो तो उपर आई गया not required by law इसके example क्या हो सकते है audit by an entity then required by banks bank ने मांग ली audit report क्यों? bank में गए थे loan लेने अब जब loan लेने गए तो bank ने का audit report लाओ bank वाले को बोला हमारी तो audit होती नहीं है ऐसे ही loan दे दो bank ने का ऐसे तो हम loan देते नहीं audit करा कर ले आओ तो ऐसे case में बेशक law की requirement नहीं है loan लेना है ठीक है वही या audit करा लेंगे इसी तरह से कोई grant लेनी थी government से government के पास पहुँचे department के पास पहुँचे department ने का financials दिखाओ हमने financial दिखा दिये अब financial audited नहीं थे government department के officer ने का इन पे मैं कैसे trust कर लू ये तो आपने खुद बना रखे हैं तो हमने बोला हम खुदी तो बनाएंगे और कौन बनाएगा department वाले बोले हाँ बनाओगे तो खुदी अब बनाओगे खुदी तो इसमें गडबड भी करोगे हमने का नई नई हमने कोई गडबड नहीं की तो department वाले ने किया बोला होगा मैं कैसे विश्वास करूँ how I can trust on you तो हमारा reply होगा भाई साब कैसे trust करोगे बता दो mind में आ रहा होगा अक्सर ये पैसे लेने की बात कर रहा है रिश्वत की बात कर रहा है नहीं उल्टाइ मत सोचो हमेशा ये बात कर रहा है audit की ये कह रहा है किसी independent person से जाकर के checking करा कर लाओ कि आपने जो ये accounts बनाए है ये सही है या नहीं रिश्वत तो बात में देखेंगे पहले formality तो पूरी कर लो तो हम आपकी audit report देखना चाहते हैं तो यदि audit required है by bank for loan by government किसलिए for grants तो हम ऐसी audit को बेशक वो किसी law की requirement में नहीं थी लेकिन वो required की गई थी by a bank, by government और आप किसी creditor से लो आप किसी person से कोई goods खरीदने जाओ किसी person से financial assistance मांगो किसी person से उसकी knowledge sharing की बात करो किसी person से copyrights के rights को use करने की बात करो in that case यदि वो person कहता है मैं आपके rely तो कर सकता हूँ बट मुझे आपकी financials को examine करना है लेकिन वो आपके financials जो है वो audited होने चाहिए then only मैं आपके साथ किसी तरह की dealing कर पाऊँगा या मैं आपको assist कर पाऊँगा तो वो चीजे law में required नहीं थी वो किसी financial institution ने तो दो तरह की audit है एक statutory audit और दूसरी voluntary audit I hope ये topic भी clear होगा आपको अब आगे भढ़ते हैं अच्छा इन में से एक चीज और बता दूँँ आपको यदि किसी भी topic में अभी at present कहीं पर कोई doubt भी आ जाए तो उसकी कोई tension नहीं लेनी मेरा objective सिरफ audit के कुछ key words आपकी knowledge में डालना है आपको उन words के बारे में थोड़ा सा ज्यान देना है ताकि उसके basis पर जब हम आगे main chapters को पढ़ें तो आपको ये सारे words सुने सुनाएं लगें और आप इनको conceptually और ज़्यादा better clarity के साथ पढ़ सकें तो कहीं पर कोई चीज आपको ऐसा लगे कि नहीं ये concept अभी पूरी तरह से clear नहीं हुआ या इसकी detail तो हमने की ही नहीं तो उसकी कोई tension नहीं लेनी इनकी detail हम आगे जाकर के जब main chapters पढ़ेंगे वहां पर आईगे नमबर चार अभी हमने बात की audit की अब मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ auditor की auditor कितनी तरह के होते हैं auditor भी दो तरह के होते हैं जैसे कि यह जो नाम बताए गए थे उपर audit के statutory audit, voluntary audit तो उसी तरह से auditor भी statutory auditor हो गया, voluntary auditor हो गया लेकिन हम generally इसको जो classify करते हैं statutory auditor को external auditor यह voluntary auditor को internal auditor कह सकते हैं but there is a difference external auditor, internal auditor में statutory auditor and voluntary auditor में कुछ minor difference है statutory auditor यह वो auditor है जो law की requirement के अंदर आई गई audit को कर रहा होगा voluntary auditor यह वो auditor है जो voluntary audit को कर रहा होगा but जो generally word use किये जाते हैं audit terminology के अंदर वो external auditor and internal auditor या statutory auditor and internal auditor यह दो word use किये जाते हैं मैं पहले आपको इन दोनों के बारे में थोड़ा सा बताता हूँ फिर इसके कुछ examples लेंगे हम ​Types of auditor A. External Auditor B. External Auditor external auditor is a professionally qualified person internal auditor may or may not be professionally qualified though under the provisions of companies at 2013 यदि आपको याद आ रहा हो आपने एक chapter पढ़ा था inter law में जिसका नाम था accounts of companies का और उसका last section था section 138 का internal audit section 138 internal audit में लिखा गया था कौन सा person internal auditor हो सकता है और वहां बताया गया था कि एक chartered accountant या एक cost accountant या any other such professional professional as decided by the board तो company law में तो सिरफ और सिरफ एक professional ही internal auditor हो सकता है but other than company law other than company law यदि कोई entity internal auditor appoint करती है that person may or may not be professionally qualified क्योंकि law की तो कोई requirement ही नहीं है this person is external to the organization entity say organization से बाहर का होगा और इसलिए हम इसको also known as the statutory auditor when appointed under the requirements of any law तो इस external auditor को हम statutory auditor का नाम भी देंगे जब इसको किसी law की requirement के अंदर appoint किया गया हो जैसे example लेते हैं उपर वाले चीज़ से इसको relate करते है यदि company law की requirement के अंदर एक chartered accountant firm को auditor appoint किया गया है तो वो chartered accountant firm company से बाहर की है तो वो external भी है और क्योंकि वो company law की requirement के अंदर appoint हुई है तो उसको क्या नाम दिया गया उसको नाम दिया गया statutory auditor का और वो statutory auditor क्या है external to the organization इसी तरह से एक bank ने auditor को appoint किया वो auditor एक C.A. firm है तो जो C.A. firm है वो कौन है external है लेकिन अम मान लो internal audit के लिए internal audit के लिए company ने एक C.A. firm जो outside the organization है उसको appoint किया तो नहां पर हमारे लिए एक समस्या खड़ी हो जाती है है तो वो internal auditor लेकिन है वो company के बाहर का तो क्या मैं उसको external auditor या statutory auditor का नाम दे सकता हूँ नहीं दे सकता internal auditor वो organization के अंदर का भी हो सकता है और organization से बाहर का भी हो सकता है इस चीज का आपको ध्यान रखना है हाँ external auditor हमेशा बाहर का होगा बट internal auditor अंदर का भी हो सकता है और बाहर का भी हो सकता है नाम internal है बट may be outside the organization जैसे इसका सबसे अच्छा example बहुत सारी companies में बड़ी बड़ी companies की internal audit बड़ी बड़ी CA firm या MNCs करती है जैसे big four Deloitte, KPMG, PwC, EY इनके पास बहुत बड़ी बड़ी companies की internal audit है अब है तो ये internal audit लेकिन ये तो company से बाहर के person है ये तो multinational companies है multinational consulting firms है तो internal auditor जरूरी नहीं है कि वो company के अंदर का ही हो वो company से बाहर का भी हो सकता है ये point थ्यान रखना है इंटर्नल ओडिटर मे और मे नॉट भी इंटर्नल टू दी ओर्किनाइजेशन तो जरूरी नहीं है कि जो इंटर्नल ओडिटर है वो organization के अंदर का ही कोई व्यक्ति हो वो outside the organization भी हो सकता है 138 आपने पढ़ा हुआ है मैं उसका एक छोटा सा note आपको लिखवा रहा हूं अपने का पस्ट एक है कि अगर मैं लुटास्यू पर रहीं मैं व्यक्टि अग्टिक्रिय्म्न अग्टिए अर्वार्टिय्स अपने अग्टास्टीए अन्वटिंटल रहीं है Certain companies are required to appoint internal auditor for internal audit function. तो अब यह जो internal audit है, इसकी requirement कहां से आई? Company Act 2013 से आई. क्या इसको मैं statutory audit का नाम दे दू? नहीं. Such audit cannot be considered as statutory audit. as the objective of this audit is to facilitate or assist the management. Management को assist करना था. Internal audit का purpose. तो बेशक यह internal audit under the requirement of law थी. Section 138 of Companies Act 2013. वर फिर भी मैं इसको statutory audit का नाम नहीं दे सकता. It remains internal audit. एक और नोट लिखिया. A person external to the organization if appointed by the entity for internal audit purposes मैं उसको external auditor नहीं कह सकता. cannot be considered as external auditor. तो यह दो exception हैं जिनका आपको हमेशा ध्यान रखना है कि कुछ audit law की requirement में होने के बावजूद statutory नहीं कहलाई जाएंगी और कुछ auditor external होने के बावजूद external नहीं कहलाई जाएंगे. माल लो, आपकी एक company है. उस company में internal auditor की requirement है. आपने मुझे approach किया कि मैं आपकी company की internal audit कर दूँ. मैंने का ठीक है मेरे पास समय है और मुझे audit की थोड़ी बहुत knowledge भी है मैं आपकी audit कर दूँगा और आपकी और मेरी एक understanding बन गई. मैंने आपके यहाँ internal audit की अपने charges लिये, internal audit report मैं बनाता हूँ और आपको देता हूँ जिसके base पर आप अपनी organization में corrective actions को time to time लेते रहते हैं. तो मैं आपका employee नहीं हूँ. मैं आपके द्वारा बताई गई requirement के हिसाब से काम करता हूँ. बट I am a freelancer, मैं अपने आपको आपके यहाँ पर सिरफ और सिरफ एक professional capacity में associate कर रहा हूँ. Not in capacity as an employee. तो मैं आपसे external हूँ. लेकिन मुझे appoint किया गया था for internal audit purpose. बेशक मैं external हूँ to the organization, तो मुझे external auditor कभी नहीं कहा जाएगा, हमेशा मैं क्या रहूँगा, internal auditor ही रहूँगा. तो इस तरह से यह दो exception है, कि कुछ audit law की requirement में है, but still हम उसको statutory audit नहीं कहेंगे. और कुछ auditor external है, organization के, but still वो external नहीं कहलाए जाएंगे, they remains as the internal auditor. इसके मैं आपको एक दो example और लिखवाता हूँ. जो मैंने आपके साथ discuss किया अभी वो. ABC Limited अपूंट मैंसर्स राम्शाम और असोचेत्स, a CA firm as its internal auditor on a remuneration of Rs. 1,00,00. वेदर मैंसर्स राम्शाम और असोचेत्स can be considered as external auditor. क्या जबाब आएगा? आंसर आएगा no. जब आपने इनको internal auditor appoint किया है, तो ये internally कहलाई जाएंगे, ना external थोड़ी कहलाई जाएंगे. ये एक outside CA firm थी. क्या ये statutory auditor कहलाई जा सकते हैं? क्या जाएंगे. आप से कहा क्या मैं external auditor मानूँ क्योंकि ये organization से बाहर के person है? नंबर दो पर मैंने कहा क्योंकि ये 138 की requirement के अंदर है, तो क्या मैं इसको statutory audit मान सकता हूँ? इसका भी सीधा सा जवाब आएगा, no sir, no, big no. नहीं मान सकते. ये दोनों ही point हमारी जो ऊपर दो exception मैंने आपको लिखवाई थी, उसके basis पर थी. तो ये हमारा topic था about various types of auditor का. तो चार topic हमने अभी cover किये. नंबर एक audit का meaning, नंबर दो पर हमने बात की framework of auditing की, नंबर तीन पर हमने बात की types of audit की, एंड नंबर चार पर हमने बात की types of auditor की. तो अब एक काम करते हैं, दस मिनट का एक break लेंगे, और break के बाद इस session को आगे continue करेंगे. राइट? चलिए.